आज यानी थर्ड जून को रिलीज हो चुकी है हिस्टॉरिकल एक्षन ड्रामा फिल्म समराट पृत्वी राज जहां स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं पृत्वी राज जी को प्रेजन्ट करते अक्षे गुमार संजेदत है काका कानहा, सोनू सूध है चांद बरदाई और मानूशी छिलर जिनकी है ये डेब्यू फिल्म वो नजर आ रही है ऐस सही योगिता अगर ये श्राज फिल्म्स ने ये क्लेम किया कि उन्होंने इस फिल्म पर फोर इयर्स तक काम किया है तो उसमें कोई डाउट नहीं है आप इस फिल्म में पृत्वी राज जी पर एक एक डिटेल को ध्यान से देख पाएंगे और उसे समझ पाएंगे ये एक ऐसी फिल्म है जो आपको इंडियन होने पर प्राउट करवा देगी ये एक ऐसी फिल्म है जो आपको मजबूर कर देगी उसकी तारीफ करने में अगर हम साउथ की एक्शन और वी एफेक्स से भरी फिल्म को ब्लॉग बस्टर बना सकते हैं तो एक ऐसी फिल्म जो हमारी हिस्टरी से जुड़ी है जिससे हमें वो सब जानने का मौका मिल रहा है जो कभी हमारी बुक्स में मेंशन नहीं किया गया तो क्यों नहां हम ऐसे है जो बच्चे से लेकर बड़ों तक को एंजोई करने जाना चाहिए इस अ फुल फैमिली एंटेटेनर फिल्म विद लॉड़ अफ नॉलेज एजुकेशन इन अब अगर अक्शे की आक्टिंग की बात की जाए तो वो काफी बढ़िया है लेकिन कहीं न कहीं आपको ऐसा ल 5-10% की कमी जरूर नजर आएगी बट वहीं अगर बात करें 2017 फैमिना मिस इंडिया यानि मानुशी की आक्टिंग की तो उनकी आक्टिंग तो सच में कमाल की है जो उन्हें बोलिवुड में अपने पैर जमाने में बहुत हेल्प करने वाली है संजु और सोनु की तो नहीं बट बड़िया जरूर कहा जा सकता है फिल्म का क्लाइमिक्स और फाइटिंग सीन्स ऐसे हैं जो आपको दांतो तले उंगली दबाने पर मजबूर कर देंगे फिल्म काफी ग्रांड स्केल पर बनाई गई है जिसे हमें बिग स्क्रीन पर ही एंजोई करने जाना च जाहिए कि बॉलिवूड ऐसी हिस्टोरिकल एंड नॉलिजिबल फिल्म हमारे लिए और लेटर आए बात घुमा फिरा कर इतनी आती है कि अक्षे की अगर लाच रिलीस बच्चन पांडे फ्लॉप रही तो समराच पृत्वी राज एक रिकॉर्ड सेट करने वाली फिल्म हो झाल